हेलो बच्चों, हमारा प्रश्न है, दो आवेश प्लस क्यू तथा माइनस क्यू के बीच की दूरी दुगुनी करने पर बल क्या होगा? इसके उत्तर कुछ इस प्रकार हैं, ए बी सी डी। तो चलिए हम इसको देखते हैं। तो हमसे क्या बोल रहा है कि दो आवेश हैं कोई, एक है प्लस क्यू एक है माइनस क्यू, उनके बीच की दूरी क्या है अगर हम मान लें आर है। तो कूलाम नियम से जानते हैं तो इनके बीच जो लगने वाला बल है वो हो जाएगा के इंटू क्यू, चूँकि आवेश बराबर हैं क्योंकि तो ये हो जाएगा हमारा क्यू इंटू क्यू बटे आर स्क्वायर, तो ये हो जाएगा हमारा के क्यू स्क्वायर बटे आर स्क्वायर, ये हमारा एफ एफ का मान है। अब क्या बोल रहा है कि अगर इनके बीच की दूरी जो है दुगनी कर दें, यानी अगर हम प्लस क्यू माइनस क्यू और इनके बीच की दूरी दो आर हो जाएगा तो बल क्या होगा। तो यहाँ से अगर हम देखें कूलाम नियम के अनुसार, कूलाम नियम से, कूलाम नियम से तो हमारा F जो है, F डैश हम इसको बोलें तो ये हो जाएगा हमारा K दोनों आवेशों का गुणनफल बटे बीच की दूरी का आर स्क्वायर, यानी Q इंटू क्यू बटे बीच की दूरी का आर स्क्वायर. तो यहाँ से ये हो जाएगा हमारा के क्यू स्क्वायर बटे आर स्क्वायर, ये टोटल ये हमारा कितना आ जाएगा एक बटे चार। तो यहाँ से देखें के क्यू ये किसका मान है, ये हमारा किसका मान है, ये हमारा एफ का मान है, तो एफ बटे फोर, यानी तो हमारा क्या हो जाएगा कि जो बल होगा वो कितना हो जाएगा, एक चौथाई हो जाएगा। यानी अगर हम ऑप्शन देखें तो हमारा ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। Thank you.